रिकॉर्डिंग तो स्टार्ट करो। Hello and welcome to UPSC Wallah. Hello and welcome to UPSC Wallah. UPSC Wallah में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपका एजुकेटर शशांक रॉय। तन मन धन से आपकी सेवा करने के लिए आया हूं। UPSC Wallah के प्लेटफॉर्म पे आपको करंट अफेयर्स दिल से पढ़ाऊंगा। So good morning everyone, good morning, good morning everyone. चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। आज आपके एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर देना है मुझे। बहुत से बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर क्या हमें आपका न्यूज़पेपर पढ़ने के बाद बाकी कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है? मैं आपको एक बात का भरोसा देना चाहता हूं। आज का कंटेंट देखने के बाद, आज का प्रेपरेशन देखने के बाद आप ये बात मेरे से पूछना बंद कर देंगे और खुद अपने आप से बोलेंगे कि क्या हमें और कोई सेशन अटेंड करने की जरूरत है। मैं इस बात की गारंटी देता हूं कि ये एक घंटे का जो टाइम है आप स्पेंड करने नहीं आए हैं, आप इन्वेस्ट करने आए हैं अपने फ्यूचर में। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज हमने बहुत लंबी सी लिस्ट ली है, उसके सामने जनरल स्टडीज पेपर 1, 2, 3, 4 का भी हमने मैपिंग किया हुआ है। इसके अलावा आगे बहुत से बच्चों का कहना है कि हर टॉपिक के सामने आप सिलेबस की मैपिंग कर दीजिए, तो मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए, एक दो दिनों के अंदर आपको बहुत अच्छा माइक्रो लेवल पे हम आपको सिलेबस भी प्रोवाइड करेंगे और हर एक आर्टिकल के साथ उसकी मैपिंग भी कर देंगे। सो, <coughs> समय वेस्ट ना करते हुए मैंने सारा का सारा मेंशन किया हुआ है। पूरे आर्टिकल्स को मैंने GS paper 1, 2, 3, 4 page number के साथ, पेज नंबर 6, 8, पेज नंबर 6, पेज नंबर 6, GS paper 2, GS paper 1 और 3, इन सब की मैपिंग कर दी है। अब आगे चलते हैं। मैगजीन के बारे में आपको जल्दी ही अपडेट किया जाएगा। वर्ल्ड न्यूज के बारे में है, बाबा जी का ज्ञान है। एक बार जरा इस इमेज को ध्यान से देखिएगा, एक बार जरा इस इमेज को ध्यान से देखिएगा। Appreciate your parents, you never know that sacrifices they went through for you. एक बार जरा देखिएगा, एक छोटे बच्चे के पंखों को लगाने के लिए माँ जो है अपने पंखों को निकाल रही है। ये एक इमेजिनरी है, इमेजिन है जो दिखाता है कि माँ बाप कितनी कुर्बानियां करते हैं बच्चों के सपनों को पंख लगाने के लिए। तो मैं एक बात जरूर बोलूंगा कि अगर आपको कभी भी, आप मेरे से पूछते हैं सर आई फील डीमोटिवेटेड, मुझे कभी कभार डीमोटिवेशन फील होता है, मैं क्या करूं, या फिर मैं डीमोटिवेशन के चलते सर अपना UPSC का प्रिपरेशन नहीं कर पा रहा हूं, तो मेरा सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन है कि जब भी आपके अंदर डीमोटिवेशन आए तो पलट के अपने पेरेंट्स की तरफ जरूर देखिएगा। उनके चेहरे पे पड़ी हुई झुर्रियां, उनके आंखों में जो सपने हैं और जो उम्मीद की किरण है वो आप हैं। तो आप अपनी नजरों में अगर आप मजबूत नहीं होंगे तो आपके पेरेंट्स को भरोसा कैसे मिलेगा? तो मैं जरूर एक बात को बोलूंगा कि कभी भी अपने आप को निराश ना हो, हताश ना हो, और कभी भी इस बात के लिए मत बैठे कि आपका एग्जामिनेशन बहुत टफ है, क्लियर होगा या नहीं होगा। प्लीज एक बार अपने पेरेंट्स का चेहरा देख लेंगे और आपकी सारी जो है परेशानियां दूर हो जाएंगी। एक बार आप अपने पेरेंट्स के चेहरे पे पड़ी हुई जो शिकन को देख लेंगे, उनकी ढलती हुई उम्र को देख लेंगे, तो आपका फिर से मोटिवेशन वापस मिल जाएगा। उसके अलावा मैंने एक छोटा सा आर्टिकल ऐड किया है, इसमें ये इसमें बुजुर्ग अंकल हैं, ये एक शॉपकीपर के पास जाते हैं और फोन रिपेयर करने वाले को बोलते हैं कि मेरे फोन को रिपेयर कर दो। फोन रिपेयर करने वाला बोलता है कि अंकल इस फोन में कुछ भी गलती नहीं है, और उसके साथ ही इस बुजुर्ग अंकल की आंखों में आंसू आ जाते हैं और कहते हैं कि इसका मतलब यह है कि मेरे बच्चे कभी मुझे फोन ही नहीं करते, मेरा फोन तो ठीक है। अंकल को यह लग रहा था कि उनका शायद फोन खराब है जिसके चलते बच्चे उनको फोन नहीं कर पा रहे हैं। मैं एक बात जरूर बोलूंगा, कई बार हम यूपीएससी प्रिपरेशन के दौरान हम पूरी दुनिया से कट ऑफ हो जाते हैं, लेकिन अपने मम्मी पापा से कभी कट ऑफ मत होइएगा। जब भी दिल करे, बिना कोई जरूरत हो या ना हो, अपने मम्मी पापा से जरूर बात कर लीजिएगा, क्योंकि उन्हें भी बहुत उम्मीदें हैं आपसे, उनकी उम्मीद आप हैं। तो कभी डिमोटिवेशन अगर आए तो प्लीज एक बार पेरेंट्स की तरफ जरूर झांक के देख लीजिएगा। टीम, अब भी आपको डिमोटिवेशन फील हो रहा है? अब भी आपको किसी मोटिवेशन की जरूरत है? अब भी आपको किसी डिमोटिवेशन की जरूरत है? <coughs> चलिए, आज मैं आपको बहुत बड़ी बात बताने जा रहा हूं। टीम, ये देखिए, ये आर्च स्टोन मॉडल है, ये मेरा मॉडल है, शशांक रॉय का मॉडल है। आर्च स्टोन मॉडल का मतलब क्या है? आर्च स्टोन अगर मेडिवल इंडिया और एंशिएंट इंडिया का स्ट्रक्चर अगर आप देखेंगे तो ये बीच वाला पत्थर जो है ये आर्च स्टोन या इसको की स्टोन भी कहा जाता था। की स्टोन क्यों कहा जाता है? की स्टोन का मतलब ये है कि ये वो इंपॉर्टेंट पत्थर है कि अगर इसको निकाल देंगे तो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर कोलैप्स हो जाएगा या पूरा का पूरा स्ट्रक्चर नीचे की तरफ भरभरा के गिर जाएगा। तो अब अगर मैं पूछूं आपसे कि यूपीएससी में वो कौन सी कड़ी है, वो कौन सी गुत्थी है जिसको आपने सुलझा लिया तो पूरा यूपीएससी का किला फतेह हो जाएगा। टीम, <coughs> सॉरी मुझे कोल्ड हुआ है थोड़ा सा, तो माफ कीजिएगा, इस बुजुर्ग एजुकेटर को थोड़ा सा टाइम दीजिएगा। टीम, मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या यूपीएससी में भी कोई गुत्थी है जिसको अगर आपने समझ लिया तो पूरा यूपीएससी का किला फतेह हो जाएगा? चलिए, की स्टोन के साथ साथ इसको हम आर्च स्टोन भी बोलते हैं। टीम, इसको हम आर्च स्टोन भी बोलते हैं। जिस तरीके से बिल्डिंग में आर्च स्टोन होता है उसी तरीके से ये देखिए पूरे पुल की बनावट में इस वाले पत्थर पे सबसे ज्यादा प्रेशर है और ये पूरा का पूरा प्रेशर जो है यहां तक आता है। अगर ये कोलैप्स हो जाएगा तो पूरा का पूरा ब्रिज कोलैप्स कर जाएगा। तो अब मुझे बताओ यूपीएससी में वो कौन-कौन सी चीजें हैं जिनको हम की स्टोन बोलेंगे कि जिसके बारे में अगर पता कर लिया तो यूपीएससी का किला भरभरा के नीचे गिरेगा। कैसे गिरेगा बताते हैं आपको। चलिए एक बार जरा इनको देखिएगा। जिस तरीके से आर्किटेक्चर में, आर्किटेक्चर वर्ल्ड में की स्टोन होता है, आर्च स्टोन होता है, उसी तरीके से जानवरों की श्रृंखला में भी अगर देखा जाए, पूरे पादप जगत में देखें, जानवरों का अगर पूरा फूड चेन और फूड वेब देखा जाए तो उसमें भी एक की स्टोन स्पीशीज होता है। जैसे देखिए यहाँ पे ये भेड़िया है, ये बाइजन को भी खाता है, चूहों को भी खाता है, हिरन को भी खाता है और खरगोश को भी खाता है। ये क्या हुआ?
ये की स्टोन स्पीशीज हुआ, यानी कि अगर ये हट जाएगा तो पूरा पारिस्थितिकी तंत्र जो है, जितना भी फूड वेब है वो कोलैप्स हो जाएगा और इनका पॉपुलेशन इतना बढ़ जाएगा कि इकोसिस्टम सर्वाइव नहीं कर पाएगा। इसी तरीके से आगे चल के देखते हैं। अब एक बात और, टीम अभी तक समझ में आया? टीम अभी तक समझ में आया? अभी तक समझ में आया? थम्स अप दो, आगे बताना है। इसको समझ लिया तो उसके बाद से आपको कोई परेशानी नहीं होगा। Vamshi Malisetti, thank you. Team रुको अभी, पहले मुझे बताओ यहां तक समझ में आया? आगे चलो, आगे अब बताते हैं। देखो ये क्या है, ये है विंड स्क्रीन। ये क्या है? Wind screen. विंड स्क्रीन क्या करता है? विंड स्क्रीन आपके फ्यूचर को दिखाता है, आपके फ्यूचर को दिखाता है, ठीक है। ये क्या है? ये बैक व्यू मिरर है। बैक व्यू मिरर क्या करता है? बैक व्यू मिरर जो है आपके पास्ट को दिखाता है। बैक व्यू मिरर जो है आपके पास्ट को दिखाता है। तो एक बात बताइए, बड़ा कौन है? आपका फ्यूचर वाला विंडो ज्यादा बड़ा होना चाहिए या पास्ट देखने वाला विंडो, पीछे देखने वाला? आपके आगे देखने वाला विंडो जो है, यानी आपका विंड स्क्रीन इसीलिए बड़ा होता है क्योंकि आप उसमें बहुत बड़े लेवल पे देख सके, अपने फ्यूचर को देख सके, क्योंकि वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। विंड बैक व्यू मिरर छोटा होता है क्योंकि उससे आपको पास्ट में देखना होता है। अब आर्च स्टोन का मतलब क्या है? यानी UPSC एग्जामिनेशन में टीम, मेरे आर्च स्टोन मॉडल का मतलब क्या है? मेरे आर्च स्टोन मॉडल का मतलब यह है कि आपको कुछ चीजें इंटीग्रेट करके पढ़नी है, कुछ चीजें इंटीग्रेट करके पढ़नी है और लेयरिंग बनानी है। और ये लेयरिंग आपको एक साथ अगर बना लिया ना तो लाइफ झिंगा लाला हो जाएगी। यानी चीजों को इंटीग्रेट करना है। आज आपको यह कला सिखाऊंगा कि वो कौन-कौन से चैप्टर्स हैं जिनको हमें इंटीग्रेट करना है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लिस्टिंग करेंगे। पहले आप पढ़ेंगे इकोनॉमिक सर्वे। इकोनॉमिक सर्वे, उसके बाद से आप इसमें बजट को इंटीग्रेट करेंगे। उसके बाद से आप इसमें फाइनेंस कमीशन, फाइनेंस कमीशन को इंटीग्रेट करेंगे। उसके बाद से आप इसमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को इंटीग्रेट करेंगे क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी बनाता है, और नीति आयोग को इंटीग्रेट करेंगे क्योंकि ये पॉलिसी रिकमेंड करता है। टीम ये समझो, ये पांच चीजें एक साथ तैयार करो। Economic survey, budget, finance commission, fifteen finance commission का रिकमेंडेशन क्या है, क्योंकि ये पांच साल का ब्लूप्रिंट है। क्या है ये? पांच साल का ब्लूप्रिंट है, यानी 2024-25 तक जो है आपको पूरा गाइडलाइन देता है। टीम क्लियर है? Economic survey, budget, finance commission, 15 finance commission का recommendation, reserve bank of India क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी ये बनाते हैं, रेगुलेट करते हैं, और नीति आयोग क्योंकि पॉलिसीज को रिकमेंड करते हैं। टीम क्लियर है बच्चे लोग? समझ में आई बात?
श्रृंखला समझ में आ गया बात? शना खान समझ में आई बात कि अलग अलग क्यों पढ़ना? पता है प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है, सुनो, प्रॉब्लम यह है कि आप इकोनॉमिक सर्वे और बजट का रट्टा मार लेते हैं, वो नहीं करना है, वो बिल्कुल नहीं करना है। अगर इकोनॉमिक सर्वे और रट-, और बजट का रट्टा मार लेंगे तो उसका कोई फायदा नहीं होना, क्वेश्चन आएगा तो भी सॉल्व नहीं कर पाओगे। इंटीग्रेशन समझ में आया? आगे चलो, अब देखते हैं हमने क्या किया। हमने इकोनॉमिक सर्वे कंप्लीट किया, हमने इकोनॉमिक सर्वे के साथ बजट। अब इकोनॉमिक सर्वे क्या है? इकोनॉमिक सर्वे आपका पीछे देखने वाला मिरर है। इकोनॉमिक सर्वे आपका पीछे देखने वाला मिरर है जो बताएगा कि पास्ट में हमारे पास क्या-क्या चैलेंजेस थे। बजट क्या है? ये हमारा विंड स्क्रीन है। बजट, बजट क्या है? ये हमारा विंड स्क्रीन है जो बताएगा हम फ्यूचर में क्या करने वाले हैं। उसके बाद से फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का पांच साल का हम ब्लूप्रिंट देखेंगे कि पांच साल में सरकार क्या-क्या करने वाला है। पांच साल में जरा देखिए, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का जो पूरा का पूरा है, किस पे स्कीम बनने वाला है? पॉपुलेशन पे, स्टेट के एरियाज पे, फॉरेस्ट एंड इकोलॉजी पे, इनकम डिस्टेंस पे, डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस पे, टैक्स एफर्ट पे। टीम ये देखो, <coughs> यानी कि फाइनेंस कमीशन को अगर रिसोर्स बांटना है तो इस बार बोला गया है कि आप population, area, forest, income distance, population का परफॉर्मेंस, टैक्स एफर्ट, इन सब के बेसिस पे आप रिसोर्सेज को एलोकेट करेंगे। टीम समझ में आई बात? फाइनेंस कमीशन को क्या बोला गया है कि अगले जो पांच साल तक का आपका मैंडेट है उसमें आप पॉपुलेशन पे, एरिया पे, फॉरेस्ट एंड इकोलॉजी पे, इनकम डिस्टेंस पे, डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस पे और टैक्स एफर्ट पे। अब मैं इसको समझाता हूं। पॉपुलेशन, कौन से स्टेट ने कौन से स्टेट का पॉपुलेशन अधिक है, कम है, कौन से स्टेट ने पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए क्या-क्या कदम उठाए हैं, कौन से स्टेट का इनकम जो है बहुत कम है पर कैपिटा और कौन से स्टेट का बहुत अधिक है। जैसे गुजरात का पर कैपिटा बहुत अधिक है उत्तर प्रदेश के पर कैपिटा इनकम से। फॉरेस्ट एंड इकोलॉजिकल रिसोर्सेस, किसी स्टेट का एरिया कितना बड़ा है, कितना छोटा है। अब टीम, ए टीम, फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन समझ में आया? अच्छा, नेवर गिव अप बच्चे, मैं कोशिश कर रहा हूं। टीम, अब एक बात बताओ, अब अगर मैं बोलूं कि सेंसस डेटा हमारे पास नहीं है तो फाइनेंस कमीशन रिसोर्स कैसे एलोकेट करेगा? अगर मैं बोलूं कि सेंसस डेटा हमारे पास नहीं है तो फाइनेंस कमीशन रिसोर्स कैसे एलोकेट करेगा? पुराने परफॉर्मेंस पे, यानी पुराना वाला जब ये डेटा आया था तो उस समय 121 करोड़ पॉपुलेशन था, आज है 137 करोड़। यानी कि हम जब पॉलिसीज बनाएंगे और रिसोर्सेज एलोकेट करेंगे तो उसमें लगभग हमारे 18 करोड़ लोग पीछे छूट जाएंगे। ओल्ड डेटा, लेकिन कुमारी सुलेखा, ओल्ड डेटा लेने का प्रॉब्लम समझ में आया? अरे एस्पिरेंट रुको ना बच्चे, अभी सुनो, फंडामेंटल्स क्लियर करते हैं। चलो 139 मिलियन मान लिया, अभी रुक जाओ, समझो पहले कॉन्सेप्ट को। अब, अब समझ में आया कि सेंसस डेटा इंपॉर्टेंट क्यों है?
बच्चे लोग अब समझ में आया कि सेंसस डेटा इंपॉर्टेंट क्यों है। रट्टा मारना एक चीज है और कॉन्सेप्ट समझना एक चीज है। हमने क्या किया, हमने इकोनॉमिक सर्वे भी तैयार किया है, हमने बजट भी तैयार किया है, हमने फाइनेंस कमीशन भी पढ़ा है, हमने फाइनेंस फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन का रिकमेंडेशन भी पढ़ा है, और हम करंट अफेयर से इंटीग्रेट कर लिए कि सेंसस क्यों टाइमली होना चाहिए और अगर टाइमली नहीं होगा तो उसका चैलेंज क्या है। क्लियर है टीम? अब भी रटना पड़ेगा, अगर रटना पड़ेगा तो मेरे मूछों की बात है, मेरे मूछों की शान में गुस्ताखी हो जाएगी अगर मेरे पढ़ाए बच्चों को रट्टा मारना पड़ेगा। That's a matter of shame for me. बच्चे लोग ये ठीक है, अभी रुको, पिक्चर अभी बाकी है, पिक्चर बाकी है। ये तो हुआ पॉपुलेशन, उसके बाद से हम चलेंगे। हाय शशि अंकल, कैसे हैं आप? हेलो शशि अंकल, कैसे हैं आप? ये है शशिकांत जास जी। तो हमें क्या करना है, हमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के क्षेत्राधिकार को समझ लेना है <coughs> ताकि हम डीमोनेटाइजेशन के दौरान जो डिसीजन लिए गए थे और जो सुप्रीम कोर्ट ने आ, आ, इनको थोड़ी फटकार लगाई थी आरबीआई को, तो आप जरा आरबीआई के बारे में पढ़ लेंगे। उसके बाद से हम नीति आयोग के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि पॉलिसीज को जो फॉर्मुलेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, थिंक टैंक है, ये नीति आयोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ठीक है टीम, क्लियर है? ए बच्चे लोग क्लियर बाकी ना, आई मीन क्लियर है कि नहीं? नीति आयोग पॉलिसी पढ़ो यहां से, नीति आयोग का काम पढ़ो, नीति आयोग के डॉक्यूमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। टीम, नीति आयोग के डॉक्यूमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये भी पढ़ाऊंगा मैं आपको, लेकिन अभी समय नहीं आया है। नीति आयोग के डॉक्यूमेंट, उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट क्या है? India at 75, India at 75, Bharat के 75 साल पूरा करने पे नीति आयोग ने एक डॉक्यूमेंट लिखा है इंडिया एट 75। तो चलो क्लबिंग करो जल्दी से, ठीक है, जल्दी से क्लबिंग करो। नीति आयोग लिखना शुरू करो। NITI Aayog, Reserve Bank of India monetary policy के लिए फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का जो मैंडेट है वो फाइनेंस कमीशन के बारे में बेसिक पढ़ेंगे लक्ष्मीकांत से, बजट का डेटा क्लियर करेंगे, और बजट में सबसे ज्यादा क्या, बजट में सबसे ज्यादा पढ़ना है जो ग्राफ होता है ना रिकवरी वाला, ठीक है, X L W shape recovery, U shape recovery, N shape recovery, zero shape recovery, डंडा शेप रिकवरी, अंडा शेप रिकवरी, मैंगो शेप रिकवरी, ये सारी रिकवरी के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, आगे देख लो इकोनॉमिक सर्वे हुआ बच्चे लोग, क्लियर है? अभी रुको, अभी रुको। नाउ इन सारी चीजों को आप तब समझ पाएंगे जब सेंटर स्टेट रिलेशंस के बारे में, गुड मॉर्निंग एवरीवन टीम, इन सारी चीजों को आप तब पढ़ पाएंगे और समझ पाएंगे जब आप सेंटर और स्टेट के बीच में जो रिलेशन है उसको समझेंगे। तो सेंटर, अब जैसे <coughs> ममता बनर्जी सरकार जिस तरीके से गवर्नर्स और चीफ मिनिस्टर के बीच में जो झगड़ा चल रहा है, आज भी एक रिपोर्ट आया है, गवर्नर और चीफ मिनिस्टर के बीच में जो झगड़ा चल रहा है, खींचतान चल रहा है, वो क्या है? वो सेंटर स्टेट के बीच का कॉन्फ्लिक्ट है। तो सेंटर स्टेट के रिलेशन को कैसे समझेंगे? हम समझेंगे फाइनेंशियल रिलेशंस क्या होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस क्या होते हैं और लेजिस्लेटिव रिलेशंस क्या होते हैं। बोलो, कॉन्सेप्ट क्लियर है? अंकित केसरी देखेंगे बच्चे, अभी आपके, आपके प्रॉब्लम का समाधान कुछ निकालते हैं। ये देखो, सेंटर स्टेट के रिलेशन को जब तक नहीं समझोगे तब तक ये नहीं समझ में आएगा कि ममता बनर्जी क्यों नाराज हैं, जगदीप धनखड़ से उनका ठनाठनी क्यों होता था, या अभी के एन रवि जो हैं अभी क्यों विवाद चल रहा है, या फिर आरिफ मोहम्मद खान का मामला क्या है, क्या शपथ ग्रहण समारोह में वो मना कर सकते हैं। ऐसे बहुत सी चीजें हैं जिनको समझने के लिए सबसे पहले आपको लेजिस्लेटिव रिलेशन, एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन और फाइनेंशियल रिलेशन को समझना होगा। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद से एक चीज और करोगे, क्या करना है, हम सबसे पहले कवर करेंगे कि सेंट्रल लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट और स्टेट लिस्ट क्या है। जैसे देखो, पुलिस है, ट्रेड है, एग्रीकल्चर है और प्रिजन है, ये सब क्या है, स्टेट लिस्ट में आता है। <coughs> कल हमने प्रिजन रिफॉर्म के बारे में पढ़ा था ना, कल हमने प्रिजन रिफॉर्म के बारे में पढ़ा था और वो स्टेट लिस्ट में आता है। एग्रीकल्चर को लेके जो हरियाणा और पंजाब के किसान थे उनका धरना प्रदर्शन क्यों हुआ? क्योंकि एग्रीकल्चर स्टेट सब्जेक्ट में आता है। तो क्या करना है आपको, सेंटर स्टेट रिलेशंस के अलावा आप स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट का एक डेटा तैयार कर लेंगे। ठीक है, आगे चलो, ये दे दिया है मैंने। उसके बाद से तो पहला कॉम्बिनेशन क्या हुआ, economic survey, budget, fifteenth finance commission recommendation, reserve bank of India और नीति आयोग। दूसरा क्या हुआ, सेंटर स्टेट रिलेशंस और स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। ये क्लियर हुआ, ये क्लियर हुआ। आगे चलो, अब एक और करना है। अब हमें हमेशा तीन चीजों को और क्लबिंग करनी है, preamble, DPSP, fundamental right, fundamental duties plus sustainable development goals. इनकी एक साथ क्लबिंग करो, यानी जहां आंसर आए, जस्टिस की बात आए, social economic political, fundamental right की बात आए, डीपीएसपी की बात आए, फंडामेंटल ड्यूटीज की बात आए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात आए, इनको एक साथ क्लब कर लो। आंसर कैसे लिखा जाएगा, मैं वादा करता हूं इसी प्लेटफॉर्म पे खड़ा होके अगर पूरे इंडिया को आंसर राइटिंग नहीं सिखाया तो मेरा नाम शशांक नहीं।
इसी UPSC Wallah के प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर मैं इस बात का वादा करता हूं कि इंडिया के हर एक बच्चे के अंदर जो डर है आंसर, आंसर राइटिंग का, अगर उसको नहीं निकाला तो मेरा नाम शशांक नहीं। इस बात का वादा करता हूं आपसे। मुझे अपने आप पे पूरा भरोसा है, अपनी मेहनत पे भरोसा है और UPSC Wallah प्लेटफॉर्म पे इस बात के लिए वचन देता हूं। आप मेरे साथ महीने दो महीने पढ़िए, हर एक बच्चे के अंदर से आंसर राइटिंग का अगर डर नहीं निकाला तो मेरा नाम शशांक नहीं। चलिए टीम क्लियर है? पांच का कॉम्बिनेशन कर लिया, <coughs> डीपीएसपी हो गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। बोलो क्लियर है बच्चे लोग, क्लियर है? अब सुनो क्या करना है। मैं इतना होमवर्क क्यों करा रहा हूं बच्चे लोग, मैं इतना होमवर्क क्यों करा रहा हूं? मैं इसलिए होमवर्क करा रहा हूं ताकि जब तक बुनियाद मजबूत नहीं होगी आप मुझे समझेंगे कैसे। और एक चीज मैंने पहले दिन से क्लियर कर दिया है, Rolls Royce category, Rolls Royce category एक परसेंट में आपको शामिल होना है, एक परसेंट में। चलो जल्दी से लिख लो, अब एक बार कॉम्बिनेशन कर लो। तो स्टेज वन में क्या करेंगे? स्टेज वन का इंटीग्रेशन क्या है? स्टेज वन का इंटीग्रेशन है economic survey plus budget plus fifteenth finance commission plus reserve bank of India plus NITI Aayog. इसको एक साथ पढ़ो, दूसरा ले लो। स्टेज टू में क्या है? स्टेज टू में पढ़ोगे आप <coughs> centre state relations, administrative, legislative और फाइनेंशियल, ठीक है, सेंटर स्टेट रिलेशन प्लस इसमें फेडरलिज्म के बारे में भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। Federalism plus central state and concurrent list. आगे चलो, तीसरे स्टेज में क्या इंटीग्रेशन करेंगे? तीसरे स्टेज में इंटीग्रेशन करेंगे preamble plus DPSP plus fundamental rights plus fundamental duties plus sustainable development goals. अच्छा अभिषेक सुनो ना, डरो नहीं, डरो नहीं, घबराओ नहीं। पढ़ने से पहले आपके अंदर यह डर है कि इतना सारा हम याद कैसे रखेंगे। डू नॉट वरी, मेरे क्लास में मैं इतनी बार रिवीजन कराऊंगा, इतनी बार रिवीजन कराऊंगा कि इंफॉर्मेशन आपकी रगों में उतर जाएगा। मैं अपने क्लासेस में, UPSC Wallah के क्लासेस में आपको इतनी बार रिवीजन कराऊंगा कि इंफॉर्मेशन आपकी रगों में उतर जाएगा और आप चलते फिरते सीखेंगे, आप हर एक क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। ये मेरा अपने आप में भरोसा है।
चलो संगीता, एक ही दिन में सब थोड़ी सीख लोगे, हैं? तोड़ के रहेंगे, थोड़ा सा टाइम दीजिए। चलिए अब आपके क्वेश्चंस का कोई एंटरटेनमेंट नहीं करूंगा मैं। सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूं, अपना, अपना न्यूज़पेपर फिनिश करूंगा। सबसे पहले Iran sentences 3 more persons to death over Amini protest. <coughs> यह घटना महसा अमीनी के डेथ से रिलेटेड है। महसा अमीनी एक युवा लड़की हुआ करती, युवती हुआ करती थी ईरान की, जिनको, जिन्होंने प्रॉपर तरीके से हिजाब नहीं पहना था, जिसके चलते ईरान की मोरालिटी फोर्स ने उनको पकड़ा, उन्हें पुलिस स्टेशन ले गए जहां पे उनकी पिटाई हुई और शायद माना जाता है कि उसी टॉर्चर के चलते उनका कस्टोडियल डेथ हो गया। उसके चलते ईरान में सारी महिलाओं ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया। ईरान में प्रोटेस्ट के बाद से बहुत से फतवे जारी किए गए, बहुत से रिस्ट्रिक्शन लगाम लगा दिए गए और मौत की सजा दी गई। इस प्रोटेस्ट के दौरान बहुत से लोगों ने सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ झगड़ा किया, झड़प हुई, जिसमें पहले भी लोगों को सजा दी जा चुकी है। ये उसी से रिलेटेड है कि ईरान में 3 और लोगों को डेथ की सजा दी गई है। लेकिन डेथ क्या फाइनल सॉल्यूशन है? डेथ, आप अगर डेथ किसी को डेथ सेंटेंस देते हैं तो ये सिर्फ सप्रेस करने की बात है। आप वुमेन को और डिसेंटर्स को सप्रेस करना चाहते हैं कि कोई आपके खिलाफ आवाज न उठाए, लेकिन हो सकता है कि आगे ये बहुत बड़ा बवंडर बन के उभरे। पूरे वर्ल्ड में इस बात की बड़ी क्रिटिसिज्म हो रही है। फिलहाल हम मुद्दे पे चलते हैं और हम ईरान की मैपिंग कर लेते हैं। ईरान के चारों तरफ टीम, ईरान के चारों तरफ जो है वो आप जरा मैपिंग कर लीजिए एक बार, जरा ईरान को देखिए। ईरान का टीम, ईरान के चारों तरफ जो लेफ्ट और राइट जो भी कंट्रीज हैं उनकी मैपिंग करो। ये हुआ ईरान, ठीक है। तो ईरान के चारों तरफ देख लेते हैं, ओमान है, सऊदी अरेबिया है और यह है तुर्की, ठीक है। उसके बाद से तुर्कमेनिस्तान है और अफगानिस्तान है और पाकिस्तान का यहां तक बॉर्डर इसमें दिखा रहा है। <coughs> तो आपको करना क्या है, आपको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज में, आपको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज में इसकी मैपिंग कर लेनी है। टीम, इसकी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज में मैपिंग कर लेनी है। यहां पे देखेंगे ईरान में यहां पे ओमान है, सऊदी अरेबिया है, तुर्की है, तुर्कमेनिस्तान है, अफगानिस्तान है और यहां पे पाकिस्तान है। उल्टा कर दो तो पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, तुर्की है, सऊदी अरेबिया है, ठीक है, और इराक भी है, भूल गया था, ओमान, चारों तरफ। टीम क्लियर है? चलो ये मैपिंग आप करेंगे। देखो डेथ सेंटेंसेस का मैपिंग से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन एक बात को समझिए कि जब तक टीम, जब तक आप मैपिंग की आदत ने, आपको बहाने निकालने होंगे मैपिंग के लिए, बहाने खोज के निकालिए, क्योंकि आपका ब्रेन जो है नॉर्मल चीजों को याद नहीं रखता, आपका ब्रेन नॉर्मल चीजों को याद नहीं रखेगा। दूसरा मैसेज आया हुआ है, Russia captured east Ukraine village near Bakhmut separatist. यहां पे 36 आवर का सीज फायर दिया गया था। बोला गया था कि ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन जो हैं वो अपना, क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। तो 36 घंटे का सीज फायर अनाउंस किया था व्लादिमीर पुतिन ने, रशियन फोर्सेस ने। लेकिन उसके बाद से फिर से यह खबर आ रही है कि वो एक छलावा था, वो एक छलावा था और व्लादिमीर पुतिन छलिया द ग्रेट है। यूक्रेन के ऊपर हमला हुआ है फिर से और टेरिटरी को कैप्चर कर दिया गया है। लेकिन यूक्रेन और रशिया से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है उसके बारे में आप अच्छे से पढ़ लेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आ सकता है ब्लैक सी ग्रीन ग्रेन इनिशिएटिव से रिलेटेड, जो मैंने कई बार पढ़ाया है और आपको फिर से पढ़ा देते हैं ब्लैक सी ग्रेन इनिशिएटिव क्या है। ठीक है, ये 14 सितंबर 2022 का रिपोर्ट है। इसका पर्पस क्या था? <coughs> इसका पर्पस ये था कि रशिया यूक्रेन वॉर के टाइम में पूरे वर्ल्ड में फूड का स्कार्सिटी देखा जा रहा था। तो इस अग्रीमेंट के तहत यह डिसाइड किया गया कि कोई भी ऐसा शिप जो अनाज को लेके आ रहा है ओडेशा पोर्ट से, जो ट्रैवल कर रहा है ब्लैक सी में और ब्लैक सी से मेडिटेरेनियन में, उसके ऊपर हमला न किया जाए, उनको सेफ पैसेज दिया जाए। तो black sea green initiative question हो सकता है। उसके अलावा जो वाटर बॉडीज हैं ब्लैक सी के चारों तरफ जो भी कंट्रीज हैं उनको आप अच्छे से याद रखेंगे। सिर्फ ब्लैक सी नहीं, मैं बोलूंगा आपको कि ब्लैक सी के अलावा टीम, ब्लैक सी के अलावा आप कैस्पियन सी और अराल सी के चारों तरफ जो भी वाटर बॉडीज हैं, एजियन सी और मेडिटेरेनियन सी, इन सब के चारों तरफ जितनी भी कंट्रीज हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट स्टेट्स हैं, ठीक है, जो भी जो भी वाटर बॉडीज हैं, जैसे यहां पे बोस्फोरस स्ट्रेट है, ठीक है, <coughs> यहां पे आपका कर्च स्ट्रेट है, ठीक है, उसके अलावा आपका यहां पे आर्मेनिया अजरबैजान का स्ट्रेट नहीं है, लेकिन यहां पे लड़ाई हुई थी और UPSC ने क्वेश्चन पूछा था। तो आप इन सब की मैपिंग अच्छे से कर लेंगे, मैपिंग को इग्नोर करेंगे तो बहुत परेशानी हो जाएगी। टीम क्लियर है? Nitya Dubey, there are some war ethics, but ये डिपेंड करता है कि उस एथिक्स को मानने के लिए कंट्रीज तैयार हैं या नहीं है। टीम क्लियर है? सुरभि जैन, मैं पूरी कोशिश करूंगा बच्चे, पूरी कोशिश करूंगा, बहुत मेहनत का काम, बट मैं कोशिश करूंगा। चलो ये मैपिंग कर लेना है। देखो आपको बहाने खोजने होंगे चीजों को याद रखने के लिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि उस लड़की का नाम कभी नहीं भूलेंगे जिस लड़की ने आपका रोज एक्सेप्ट करने से मना कर दिया था और बोला दफा हो जाओ यहां से, ये पांच रुपए का गुलाब लेके तुमने प्रपोज करने की हिम्मत कैसे की। आप बुढ़ापे में, बुढ़ापे तक आ जाएंगे, आपका दांत टूट जाएगा, आपकी आंतें चिपक जाएंगी, लेकिन आप उस रिजेक्शन को नहीं भूलेंगे, क्योंकि उस रिजेक्शन के पीछे एक ईगो है जो टूट गया था और क्या है, एक चेहरा है। इसी तरीके से अगर किसी लड़के ने आपको मिसबिहेव किया हो तो आप उसकी शक्ल कभी नहीं भूलेंगी। सपनों में भी दिल करेगा कि जाऊं और उसके चेहरे को खरोच लूं। इसी तरीके से हमारा ब्रेन जब किसी चीज को याद करता है तो उसके पीछे कोई ना कोई इमेजिनेशन होना चाहिए, अच्छा या बुरा। इसीलिए मैंने मैपिंग कराते समय आपको ढेर सारी कहानियां सुनाता हूं ताकि याद हो जाए। क्लियर है टीम?
हाँ मैं भी नहीं भूला, मुझे भी किसी ने रिजेक्ट किया था, मुझे भी किसी ने रिजेक्ट किया था। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। यह है UN conference seeks aid for Pakistan after devastating flood. यहां पे यूनाइटेड नेशन में पाकिस्तान जो है एक सपोर्ट मांगने के लिए पहुंचा हुआ है, क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है <coughs> डीरेल होने के कगार पे आ गई है। टीम डीरेल होने के कगार पे आ गई है, लेकिन हमारा पर्पज यहां यह नहीं है। पाकिस्तान में फ्लड आया था, ठीक है, हो गया फ्लड, आप उसमें कुछ कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, लेकिन UPSC का सिलेबस हम तैयार करते हैं। चलिए सबसे पहले पाकिस्तान में जो फ्लड आया था, पाकिस्तान में कौन सी नदी से आया होगा फ्लड, जरा देखो तो। हम क्या करेंगे कि हम इसमें अपना होमवर्क कर लेते हैं। देखो मतलबी बनो, ठीक है, यही चीज बोला गया है रॉय मूवी में, हो जा हो जा, क्या कैसे वो गाना है, मतलबी हो जा हो जा जरा मतलबी, वो किसके लिए गाया गया है? UPSC वालों के लिए। टीम, वो UPSC वालों के लिए गाना गाया है, मतलबी हो जा जरा मतलबी, ये UPSC वालों के लिए। मतलबी हो जाइए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, आपको अपना ध्यान इसी पे लगाना है। चलो सबसे पहले पाकिस्तान फ्लड्स की बात है। हम पाकिस्तान से पहले हम समझते हैं कि हमारे माउंटेन रेंजेस कैसे याद होंगे। तो हमारे पास क्या है, कितने रेंजेस हैं? काराकोरम, लद्दाख, जांस्कर, ठीक है, उसके अलावा शिवालिक है, और ये माउंटेन रेंजेस हैं। तो आप याद कैसे करेंगे, लिखो K L Z P D S, ठीक है टीम, माउंटेन रेंजेस याद करो, K L Z P D S, Karakoram, Ladakh range, Zanskar, Pir Panjal, Dhauladhar और शिवालिक। याद रहेगा टीम? K L Z P D S याद रहेगा? काराकोरम, लद्दाख, जांस्कर, पीर पंजाल, धौलाधर और शिवालिक। अरे नवनीत, मैं थोड़ा सा ना जोश में आ जाता हूं जब मैं पढ़ाने लगता हूं, तो याद रहेगा। अरे बच्चे लोग ये माउंटेन रेंजेस याद करो, फिर नदी भी पढ़ाता हूं मैं। और इधर से हिंदुकुश और इधर से सुलमान, सुलेमान है, सलमान नहीं है। टीम क्या हुआ, एक झटके में पूरा माउंटेन रेंजेस क्लियर कर दिया। K L Z P D S, public distribution system, K for Karakoram, L for Ladakh, Z for Zanskar, P for Pir Panjal, D for Dhauladhar और एस फॉर शिवालिक। आगे चलो, बचा क्या, हिंदुकुश और सुलेमान रेंज। अब इसी पे ये देखो पूरा का पूरा मैपिंग है यहां पे, ठीक है, यहां पे धौलाधर थोड़ा सा ऐसे जाएगा, ये हुआ। अब इसी के ऊपर हम मैपिंग कर लेते हैं, किसका, नदियों की मैपिंग कर लेते हैं।
नदियों की मैपिंग कर लेते हैं, छह नदी निकालो। देखो मेन लैंड इंडिया में तीन नदियां चाहिए आपको, इंडस चाहिए। मेन लैंड इंडिया में आपको तीन नदियां चाहिए, आपको चाहिए इंडस, आपको चाहिए गंगा और आपको चाहिए ब्रह्मपुत्रा। क्लियर है टीम? तीन नदियां। पाकिस्तान में जो बाढ़ आएगा किससे आएगा? इंडस से। इंडस की कितनी ट्रिब्यूटरीज हैं? इंडियन इंडस की कितनी ट्रिब्यूटरीज हैं? इंडस, झेलम, रावी, सतलुज। बीस से दिखाई नहीं दे रहा है, एक बार जरा देख लेते हैं। तो आई सी जे आर बी एस, आरबीएस का मतलब क्या हुआ? रावी, बीस, सतलुज। और आईसीजे का मतलब क्या हुआ? इंडस, चेनाब और झेलम। ठीक है टीम, क्या किया हमने? अरे सारा माउंटेन रेंज पढ़ा दिया। इंडस की पांच सहायक नदियां हैं, टोटल छह हो गए इंडस को लेके। रावी, बीस, सतलुज इंडिया को दे दो और इंडस, चेनाब, झेलम जो है पाकिस्तान को दे दो। ठीक है टीम, क्लियर है? अच्छा एक बार देख लीजिएगा, मैं बस आपको तरीका बता रहा हूं, मैं बस आपको तरीका बता रहा हूं। याद आ गया? अभिषेक शर्मा मत बहकाइए लोगों को, UPSC Wallah ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, उससे किसी का एग्जाम निकलता नहीं है। बच्चे लोग माउंटेन रेंजेस कवर हुए, नदियां कैसे याद रखोगे याद रहेगा, नदियां कैसे याद होंगी याद हो गया, माउंटेन रेंजेस कैसे याद होंगे बता दिया आपको। और इसी पे मैपिंग कर लो जो जोशी मठ में हो रहा है, इसी पे मैपिंग कर लो, इसी पे मैपिंग करो पूरा। क्या मैपिंग करना है? जो मैंने बारह स्टेट बताए हैं जो बहुत ही वल्नरेबल हैं, जो मैंने बारह स्टेट बताए हैं उसकी मैपिंग करो इसके ऊपर। कौन सा कलर दूं, मुझे तो कलर ब्लाइंडनेस हो जाता है, समझ ही में नहीं आता कि मैं कौन से कलर से इसकी मैपिंग करूं। बात आई समझ में टीम? अभी तक क्या कर रहे थे? अभी तक हम रट्टा मार रहे थे। जोशी मठ का इंसिडेंट निकालो, करना क्या है, एक दिन बैठो, माउंटेन रेंजेस कितने हैं देख लिया, इंडस, चिनाब, झेलम, रावी भी सतलुज वो देख लिया, बारह स्टेट कौन कौन से हैं इंडिया के जो बहुत ही वल्नरेबल हैं, उसमें से कौन कौन से सिस्मिक जोन में आते हैं, सबकी इंटीग्रेशन कर ली। बचा क्या? कुछ नहीं बचा। नाइनटीन सिक्सटी अंकित, अंकित केशरी <coughs> उन्नीस सौ साठ। बच्चे लोग क्लियर है?
बोलो। ये पूरा माउंटेन रेंज मैंने यहां पे दिया हुआ है। ये रहा पाकिस्तान, यहां पाकिस्तान के फ्लड के बारे में हम बात कर रहे थे। यह इंडस, यह है चिनाब और यह है झेलम, यह है रावी, बीस, सतलुज। इन तीनों को एक साथ लो, इन तीनों को एक साथ लो। उसके बाद से ये पूरा का पूरा आप अपना माउंटेन रेंज देखिए, K L Z P D S बता दिया है आपको, ठीक है। और अब आ जाओ उत्तराखंड में जोशीमठ, जोशीमठ, ठीक है। China holds large scale joint strike exercise, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। Seismic zone, seismic zone team एक बार देख लेना। ताइवान स्ट्रेट के बारे में मैपिंग होगा, पूरा देख लेना। येलो सी कहां पे है, ठीक है। नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच का बाउंड्री देख लेना। सी ऑफ जापान देख लेना, जापान की मैपिंग कर लेना, ठीक है। उसके बाद से आपको क्या करना है, ये नाइन डैश लाइन है, ये स्ट्रेट ऑफ मलक्का है। और उसके बाद से आप ताइवान स्ट्रेट देख लेना, ताइवान स्ट्रेट, यह है ताइवान, यह है चाइना। टीम क्लियर है बच्चे लोग, क्लियर है? श्रद्धा तिवारी अभी आपके क्वेश्चन का आंसर देता हूं। नीलम बताते अभी, ये क्लियर है टीम? ये कराया है पहले, कर लेना थोड़ा सा जल्दी, टाइम मिल जाएगा। <coughs> Now China post wolf warrior official. अब यहां पे वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी क्या है, वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी क्या है, तो इसके लिए हम आज शाम को आपको एक स्पेशल वीडियो देंगे, तब तक के लिए बने रहिएगा ये वुल्फ वॉरियर थ्योरी के बारे में। आगे चलते हैं। In aftermath of riot Brazil vows to protect democracy. Brazil के बारे में मैंने बताया था कि वहां के न्यूली अपॉइंटेड, न्यूली इलेक्टेड जो प्रेसिडेंट है वो है Lula da Silva. Team, Lula da Silva वहां के न्यू प्रेसिडेंट हैं, इनका नाम है लूला डिसिल्वा। और ये कौन है? इनका नाम है जैर बोल्सोनारो। जैर बोल्सोनारो का इलेक्टोरल डिफीट हुआ है, लेकिन इलेक्टोरल डिफीट होने के बावजूद भी इन्होंने यह मानने से इनकार कर दिया और बोला कि लूला तुमने धोखेबाजी करी है और ये इलेक्शन जो है रिग्ड है। अब इनके सपोर्टर ने क्या किया है कि कल सब सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, पार्लियामेंट की जितनी भी बिल्डिंग्स थी ब्राजील में और सिक्योरिटी ऑफिसर्स थे, उन सब के ऊपर हमला बोल दिया गया है। यह पहली बार नहीं है, इसके पहले इसका इतिहास जो है डोनाल्ड ट्रंप ने दिखाया था। डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर्स ने भी कैपिटल हिल पे हमला किया था कि जो बहुत ही निंदनीय है। <coughs> अभी उनके ऊपर देशद्रोह के आरोप लगे हैं, देशद्रोह का मुकदमा चल रहा था और उनको ट्रीजन का एलिगेशन लगा है, देशद्रोह। ऐसा ही हुआ है ब्राजील में, और ब्राजील में भी जैर बोल्सोनारो के जो सपोर्टर हैं उन्होंने गवर्नमेंट बिल्डिंग्स पे, पार्लियामेंट में और सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग पे हमला बोल दिया है, जिसकी बड़े लेवल पे निंदा की गई है पूरे विश्व में। नाउ आगे चलते हैं, एक बार जरा हम ब्राजील की मैपिंग कर लेंगे। ब्राजील के साथ साथ जितने भी बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट हैं उन सबको हम देख लेंगे, उन सारी कंट्रीज को देखेंगे जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉर्न के बीच में लोकेटेड हैं, ताकि हमारा इकोलॉजी और एनवायरनमेंट का भी कॉन्सेप्ट क्लियर होता रहे। क्या जी बच्चे लोग, ये करा है मैंने। ब्राजील का मैपिंग देख लो। ब्राजील के मैपिंग में हम क्या करेंगे, हम देखेंगे कि यहां पे पूरे वर्ल्ड में बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट कौन-कौन से हैं। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट करो, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट देख लेंगे, याद रहेगा हमेशा। ये मोस्टली ये देखिए, ये सारा का सारा एरिया, ये पूरा एरिया आप देखेंगे। <coughs> कोल्ड करंट और वार्म करंट की मैपिंग मैंने कराई हुई है। और एक चीज और देखिएगा कि इक्वेटर पे जो बायोडाइवर्सिटी है, जो बायोडाइवर्सिटी इक्वेटर पे है वो हमेशा अधिक होती है और पोल्स पे आपकी बायोडाइवर्सिटी हमेशा कम होती है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर है टीम? पोल पे बायोडाइवर्सिटी कम होता है और इक्वेटर पे बायोडाइवर्सिटी अधिक होता है। ये कॉन्सेप्ट में कोई डाउट है? बता देंगे शिवानी जी। तुषार खत्री, आपको मैपिंग नहीं करना है, आप मैपिंग मत कीजिए, बट बाकी लोगों को करने दीजिए। आपका अगर तैयार हो गया है तो आप कर लीजिए, आप आराम से बैठिए, चाय पीजिए अपने घर पे, बाकी लोगों को कराने दीजिए। चलिए आगे एक चीज और भी है, जैसे जैसे एल्टीट्यूड बढ़ता है वैसे वैसे बायोडाइवर्सिटी कम होता है। तो क्या करना है, पहले पोल और इक्वेटर पे देख लेंगे बायोडाइवर्सिटी और एल्टीट्यूड से भी मैपिंग कर लेंगे, ठीक है। सत्या मानिक बता देंगे आपको लैटिट्यूड के बेसिस पे भी ब्राजील की मैपिंग कर लेंगे। और एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आ रहा है एबीसी। एबीसी क्या है? एबीसी को हम बोलते हैं चिली, बोलीविया एंड अर्जेंटीना। इन तीनों को क्या कहा जाता है? इन तीनों को क्या कहा जाता है? टीम, ये जो ट्रायंगल बना है इसको क्या कहते हैं? ये इंपॉर्टेंट क्यों है इंडिया के लिए? टीम, ये ट्रायंगल जो ब्लू कलर का बना हुआ है इसका क्या मतलब है? Argentina, Bolivia, Chile, A B C का मतलब क्या है? क्या है? लिथियम ट्रायंगल, बिल्कुल <coughs> लिथियम ट्रायंगल, गुड। चलो आगे चलते हैं। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट दे दिया है, प्लस एक चीज और भी कर लेते हैं कि ब्राजील कौन-कौन से इंटरनेशनल फोरम में इंडिया के साथ है। पहली बात तो यह है ब्रिक्स है, ठीक है, उसके अलावा इंडिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका है। उसके बाद से जी फोर कंट्रीज हैं जो अपने परमानेंट सीट के लिए दावेदारी कर रही हैं। टीम क्लियर है? Brazil, Russia, India, China, South Africa, India, Brazil, South Africa और G four countries, G four countries.
इब्सा कंफर्म है? क्या हुआ? एक साथ कितनी चीजें आपको रटा दी हैं। आगे चलो, India Britain sign exchange letters of young professional scheme. Team आगे चलते हैं। जुबेदा बेगम, मैं देखता हूं बच्चे, बहुत मुश्किल काम है, मैं वादा नहीं कर सकता, बट पूरी कोशिश करूंगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। मैंने बहुत काम किया है असम पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए, आ, मतलब उसके बच्चों के लिए, मैं देखता हूं, डोंट वरी। अब आगे चलते हैं। आगे का आर्टिकल बहुत इजी है। इंडिया ब्रिटेन ने क्या किया है? इंडिया ब्रिटेन ने अपने, अ, India Britain sign exchange of letters for young professional scheme. Young professional scheme में क्या कहा गया है कि हम हर साल जो है 3000 लोगों को, ठीक है, 3000 लोगों को हम एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत बुलाएंगे। एक्सचेंज प्रोग्राम का मतलब क्या है कि 3000 आपके स्टूडेंट या प्रोफेशनल यूके वाले जो है 3000 वो इंडिया आएंगे, और इंडिया के जो 3000 प्रोफेसर्स हैं, 3000 प्रोफेशनल्स हैं, वो यूके जाएंगे। ये है कल्चरल एक्सचेंज, कल्चरल एक्सचेंज नहीं, एक्सचेंज प्रोग्राम है, ठीक है, जिनको, जिनको डिग्री होल्डिंग सिटीजन्स 18 से 30 साल के लोगों को हर एक कंट्री में आने का, काम करने का मौका दिया जाएगा। <coughs> इसका नाम है India UK migration and mobility contract. India UK migration and mobility को म-, मई 2021 में साइन किया गया था और जी ट्वेंटी इंडोनेशिया बाली में दोनों कंट्रीज के प्राइम मिनिस्टर ने इसके बारे में और भी बात किया था। कोई जरूरी नहीं है कि आपको, आपके पास स्टडी वीजा हो, आपके पास आपको हर, हर साल जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 3 वीजाज को अप्रूव करेगा, 3000 लोगों को अप्रूव करेगा यूके जाने के लिए इस प्रोग्राम के अंतर्गत। अगर आप बिना किसी स्टडी के भी अगर जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं। उसके अलावा और क्या कहा गया है कि scheme will run for a period of 3 years, 3 साल तक ये स्कीम अभी माना गया है, आगे देखा जाएगा बढ़ाएंगे कि नहीं बढ़ाएंगे। नाउ यंग इंडियंस और ब्रिटेन जो है इनको हर एक कंट्री में आप ट्रैवल कर पाएंगे हर साल। कोई जरूरी नहीं है कि आपके पास जॉब होना चाहिए या किसी स्टडी के लिए जा रहे हैं। अगर आपका वीजा अप्रूव हो गया है, अगर आपका पासपोर्ट बन चुका है, अगर आपका नॉमिनेशन 3000 लोगों में है तो आप वैसे भी यूके जा सकते हैं। ये क्या है? ये हमारे माइग्रेशन एंड मोबिलिटी अग्रीमेंट का पार्ट है इंडिया और यूके के बीच में। इंडिया और यूके के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में भी बात चल रहा है, जो अभी तक फाइनली मटीरियलाइज नहीं हो रहा है। शायद किसी बिल्ली ने रास्ता काट दिया है और हर बार कोई ना कोई परेशानी आ रही है। कल मैंने डेमोग्राफिक डिविडेंड से रिलेटेड टीम डेमोग्राफिक डिविडेंड से रिलेटेड एक क्वेश्चन हैंडल किया था कि जिस तरीके से वर्ल्ड में, अ, वर्किंग एज पॉपुलेशन, वर्कफोर्स कम होता चला जा रहा है, एजिंग पॉपुलेशन हो रहा है, उसी के साथ इंडिया में अगर देखा जाए तो पॉपुलेशन बढ़ रहा है। इन सब चीजों को अगर देखें तो इंडिया के पास एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है वर्ल्ड का स्किल्ड मैन पावर का सप्लायर बनने का, लेकिन इसके लिए इंडिया को अपने मैन पावर को पूरी तरीके से स्किल्ड करना होगा। टीम क्लियर है?
डायस्पोरा के बारे में है, प्राइम मिनिस्टर ने बोला है, प्राइम मिनिस्टर सर ने बोला है डायस्पोरा के बारे में। डायस्पोरा एक बहुत ही पावरफुल चीज है। ये देखिए इंडियन डायस्पोरा के लोग हैं, प्रीति पटेल हैं, ऋषि सुनक है एंड दिस मैन, ये सारे लोग डायस्पोरा को दिखाते हैं। डायस्पोरा एक बहुत ही ताकतवर चीज है। डायस्पोरा का मतलब क्या है? टू स्कैटर अबाउट। डायस्पोरा का सिंपल सा मतलब यह होता है कि एक कंट्री के लोग जब पूरे विश्व में अलग-अलग जगह पे बिखरे होते हैं तो वो क्या करते हैं? वो गुडविल एम्बेसडर होते हैं, वो कल्चरल एम्बेसडर होते हैं अपनी कंट्री के। इसी को हम डायस्पोरा बोलते हैं। इंडियन डायस्पोरा बहुत ही स्ट्रांग है ऑल ओवर द वर्ल्ड में। अगर देखा जाए तो यही डायस्पोरा इंडिया को सबसे धनी कंट्री बनाता है रेमिटेंस में, यानी हम हंड्रेड बिलियन डॉलर हम रेमिटेंस में प्रवासी भारतीय हमें भेजते हैं, यानी जो भी लोग यहां से गए हैं यूके में, यूएस में, फ्रांस में, जर्मनी में, मिडिल ईस्ट की कंट्रीज में, वो रेमिटेंस भेजते हैं अपने देश से कमा के, ठीक है। तो इंडियन डायस्पोरा बहुत ही स्ट्रॉन्ग डायस्पोरा है, ठीक है। ये तीन लोग हैं। उसके अलावा UK India young professional scheme मैंने आपको बता दिया है। Now all damaged buildings in Joshimath to be raised, cracks on 678 structure, इसके बारे में हमने कल डिस्कशन किया था। टीम एक बात सुनो, आप समझ में आया? K L Z P D S आया समझ में? आप समझ में आया कि इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, इन तीनों को एक साथ ले लो, इनको एक साथ ले लो, आई सी जे, इंडस, चिनाब, झेलम, रावी, बीस, सतलुज और 1960 का इंडस वाटर ट्रीटी ले लो। आया समझ में? उसके बाद से 12 स्टेट्स की मैपिंग करो यहां से, 12 स्टेट्स जो कि बहुत ही वल्नरेबल हैं, ठीक है। उसके बाद से इंडिया के कोस्टल एरिया का डेटा ले लो कि इंडिया को कितना कितना खतरा है। आई बात समझ में? अरे श्रेया सिंह ऐड कर देंगे। आई बात समझ में जो मैंने अभी समझाया था? टीम क्लियर है? अरे बच्चे बोलो ना। उसके अलावा हमने ऊपर कर ही लिया और कोस्टल एरिया को भी हमने मैपिंग कर लिया क्योंकि यहां पे साइक्लोन्स का खतरा है। चलो आगे देख लो, ये प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का इंफॉर्मेशन मैंने दे दिया है। <coughs> और इंडिया के कौन-कौन से स्टेट्स वल्नरेबल हैं वो सब हमने इसमें दिखा दिया है। अच्छे से देखिए, समझिए। और इंडिया को हमने सिस्मिक जोन्स में भी बांट दिया है, यानी कौन सा, कौन सा एरिया भूकंप के झटकों के लिए कितना वल्नरेबल है। पूरा नॉर्थ ईस्ट जो है ये कभी भी भूकंप की चपेट में आ सकता है। उसके अलावा हमारा ये पूरा माउंटेनियस रीजन जो है, आज जो हमारा जोशी मठ में हो रहा है वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मनमानी करते हुए तमाम गवाहों और सबूतों के मद्देनजर रखते हुए उनको दरकिनार करते हुए भी चार धाम यात्रा में बहुत बड़े लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया गया है। तपोवन में भी नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन का प्रोजेक्ट बन रहा है, जबकि इसके लिए वहां पे बहुत बड़े लेवल पे एजिटेशन हुए थे, लेकिन सरकार ने किसी की एक न मानी और आज जो हो रहा है उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, क्या हादसा क्या हकीकत। चलिए टीम, ये हमने कई बार दिखाया है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के साथ साथ आप सेंडाई फ्रेमवर्क को देखेंगे, सेंडाई फ्रेमवर्क को समझेंगे और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को लेके चलेंगे। समझ में आई बात बच्चे लोग? आप बिल्कुल परेशान मत होइए टीम, आप बिल्कुल परेशान मत होइए कि आपको याद कैसे होगा। मैं आपको वादा करता हूं कि आपकी रगों में अगर UPSC की तैयारी को नहीं उतारा, आपका सिलेक्शन होगा नहीं होगा, that's entirely up to you, but I can guarantee you about this thing कि आप इस UPSC की जर्नी को एंजॉय करने जा रहे हैं। आप डरेंगे नहीं, आप घबराएंगे नहीं कि आप फेल हो जाएंगे। Do not worry about it, just prepare for war. It's a declaration of war, it's a declaration against average, it's declaration against mediocrity. एक परसेंट का हिस्सा बनना है। चलो शुभम कुमार, बच्चे मैंने सुन लिया है, मैंने मैटर एस्केलेट किया हुआ है, आप बार बार उस मैसेज को भेज रहे हैं। यस, मैंने मैटर एस्केलेट किया है बच्चे। अब चलो आगे, बोल्सोनारो के बारे में हमने डिस्कस कर दिया है, बहुत ही बेहुदा आदमी है, ठीक है। Now TN governor walks out of house as CM objects to deviation from the speech. यहां पे तमिलनाडु गवर्नर आर एन रवि जो है असेंबली से बाहर आते हुए हैं और ये नाराज होकर बाहर आ रहे हैं। ये हुआ क्या है, तमिलनाडु गवर्नमेंट में, तमिलनाडु असेंबली में व्हाट हैपेंड, एक गवर्नर का स्पीच होता है, उस गवर्नर के स्पीच में सब कुछ प्री मेंशन्ड होता है, लिखा होता है, जिसमें द्रविडियन मॉडल ऑफ गवर्नेंस के बारे में मेंशन किया हुआ था। और ये लेटर जो था, ये स्पीच जो था, तमिलनाडु गवर्नर आर एन रवि को पढ़ना था। आर एन रवि ने अपने स्पीच में द्रविडियन मॉडल ऑफ गवर्नेंस की गवर्नेंस की जो खासियत थी, इसके बारे में इन्होंने इसको स्किप कर दिया और आगे पढ़ना शुरू कर दिया। इस बात का ऑब्जेक्शन उठाया चीफ मिनिस्टर ने कि आपने द्रविडियन मॉडल ऑफ गवर्नेंस के बारे में आपने कुछ बोला ही नहीं है। इस बात से नाराज होके जो हमारे गवर्नर सर हैं, तमिलनाडु गवर्नर आर एन रवि, ये वॉकआउट करके चले आए। अगर देखा जाए तो आइडियली इनको स्किप नहीं करना चाहिए और बहुत से ऐसे पहले भी प्रेसिडेंट्स रहे हैं।
<coughs> जब गवर्नर ने किसी सर्टेन पोर्शन को पढ़ने से इनकार कर दिया है। ये एक नया कहा, नई कहानी जुड़ गई है सेंटर स्टेट रिलेशंस के बीच में और गवर्नर और चीफ मिनिस्टर्स के बीच के टसल को। तो ये मामला गवर्नर और चीफ मिनिस्टर का नहीं है, मामला है फेडरल प्रिंसिपल्स का। टीम, मामला है फेडरल प्रिंसिपल्स का, नोट कर लीजिए। सबसे पहले आपको समझना होगा फेडरलिज्म का मतलब क्या होता है। सबसे पहले आपको सेंटर स्टेट रिलेशंस में फेडरलिज्म के बारे में पढ़ना होगा कि फेडरलिज्म का मतलब क्या है। Is it power sharing? Yes, power sharing है। तो क्या सही तरीके से पावर शेयर किया जा रहा है? This is power sharing. तो सेंटर स्टेट रिलेशंस में आप लेजिस्लेटिव रिलेशंस पढ़ेंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस पढ़ेंगे और फाइनेंशियल रिलेशंस पढ़ेंगे, ताकि आप सेंटर स्टेट रिलेशंस को बहुत अच्छी तरीके से समझ पाएं। बच्चे लोग, कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? टीम, कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? बोलो ना, बोलो। देखो, समझ लो, समझोगे तो बहुत मजा आएगा पढ़ने में, रट्टा मारने का कोई फायदा नहीं है। चले आगे चलो। Now usury destroying lives in Gujarat, police plan action. ये कॉमन सा न्यूज नहीं, कॉमन लेकिन अनकॉमन न्यूज है। कॉमन न्यूज, अनकॉमन न्यूज ये है कि गुजरात में धड़ल्ले से साहूकार लोग अपनी मनमानी कर रहे हैं और बहुत से लोगों ने इसके लिए अपनी जान भी दे दी है। आप सोचिए कि पचास हजार रुपए के बदले यहाँ पे साहूकार मनी लेंडर जो हैं वो बारह बारह लाख, दस दस लाख रुपए जबरदस्ती वसूल रहे हैं, मनमानी कर रहे हैं। एक बार एक ऐसी घटना आई है जिसमें एक औरत, एक हस्बैंड ने अपना लोन लिया पचास हजार का, पचास हजार का लोन पूरा न करने के चलते उस वुमेन का रिपीटेड टाइम पे जो हुआ है रेप किया गया है, मॉलेस्टेशन किया गया है और ऐसी बहुत सी घटनाएं हैं जो गुजरात में धड़ल्ले से चलती चली आ रही हैं। इसके पहले राजस्थान में ऐसी घटना सामने आई थी जहां स्टैम्प पेपर पे लड़कियों की बिक्री की जा रही थी, क्योंकि इन छोटी बच्चियों के जो पेरेंट्स थे वो अपना लोन चुकाने में जो थे वो कैपेबल नहीं थे, वो अपना लोन नहीं चुका पा रहे थे, जिसके चलते स्टैम्प पेपर पे वो अपनी लड़कियों को बेच रहे थे। यह हमारे समाज में बहुत ही शर्मनाक घटना है, बहुत ही शर्मनाक घटना है। पुलिस ने इसके बारे में संज्ञान लिया है और इस पर एक्शन लिया जा रहा है। इट इज जस्ट एक, एक न्यूज है, लेकिन आप इसको एथिक्स, इंटेग्रिटी एंड एप्टीट्यूड की तरफ से समझिएगा कि अगर आप यहाँ के एसपी होते, अगर आप यहाँ के सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस होते, अगर आप यहाँ के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते या आप यहाँ के पुलिस या डीजीपी होते तो आप इसके बारे में क्या करते, या आप अगर एक जर्नलिस्ट होते तो इस मामले को आप कैसे उठाते।
तो इसको एथिक्स के पर्सपेक्टिव से देख लीजिएगा। Now Andhra Pradesh move Supreme Court seeking fair division of assets liabilities with Telangana. Telangana और जो है उसको तेलंगाना राष्ट्र बनने के बाद से जो है उसमें बहुत से जो पब्लिक ऑफिसेज हैं, पब्लिक रिसोर्सेज हैं, लैंड है, बिल्डिंग्स हैं, इन सबको जो है बंटवारा करना था, लेकिन अभी तक बंटवारा हुआ नहीं है, जिसको लेके जो है आंध्र प्रदेश जो है वो मूव कर रहा है सुप्रीम कोर्ट में ताकि फेयर डिस्ट्रीब्यूशन किया जा सके एसेट्स और लायबिलिटीज का। इसमें कुछ क्रिटिकल नहीं है। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट क्या करता है इसमें। आगे चलते हैं। <coughs> तमिलनाडु गवर्नर आर एन रवि के बारे में इंसिडेंट्स है, ठीक है, इसके बारे में कुछ बहुत खास नहीं है, सिंपल ये एक और कड़ी जुड़ गई है चीफ मिनिस्टर और स्टेट गवर्नर्स के बीच में जो तनातनी चल रही है उससे रिलेटेड है। Now next article editorial है। एडिटोरियल में सेंसस है, ठीक है, time to count census, census जरूरी क्यों है? टीम सेंसस को हम कवर कर लेते हैं यहां पे, क्योंकि सेंसस यहां पे भी आया हुआ है। ये देखिए, the delay in decennial census, जब किसी भी कंट्री में जब हमारे पास सेंसस में, अच्छा रुकिए एक मिनट, एक मिनट वेट कर लीजिए। <coughs> टीम ये बफरिंग सिर्फ नीरज तिवारी, एक मिनट रुको, एक मिनट रुक जाओ। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का मैंडेट याद है? ए बच्चे लोग, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का मैंडेट याद है ना? अरे आ गया वॉइस, वॉइस आ गया, अरे कर लिया ऑन, ठीक है। सुनो, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन वाला याद रखो। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि फाइनेंस कमीशन को जो मैंडेट दिया गया है वो ये है कि आप रिसोर्सेज का बंटवारा कैसे करेंगे। रिसोर्सेज का बंटवारा आपको करने के लिए क्या चाहिए? रिसोर्स का बंटवारा करने के लिए आपको इन बिंदुओं पे रिसोर्सेज का बंटवारा करना है। देखा, आपको इन बिंदुओं पे रिसोर्सेज का बंटवारा करना है, लेकिन भाई साहब ना रहेगा जब ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। जब तक आपके पास सेंसस का डेटा नहीं आएगा तब तक आप कैसे करोगे? और अगर पुराने सेंसस के डेटा पे आपने किया तो प्रॉब्लम क्या होना है, लगभग 18 करोड़ लोग पीछे छूट जाएंगे। क्या उनके फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन नहीं होगा? होगा ना। तो आप देखो एक बार, population, area, forest and ecology, income distance, demographic, इन सब के लिए आपको डेटा चाहिए, सेंसस डेटा चाहिए। और जब सेंसस डेटा नहीं होगा तो बहुत दिक्कत होने वाली है। तो इसी चीज को लेके हमने क्या किया है, हमने कंसोलिडेट कर लिया है editorial को। रुक जाओ एक मिनट, हाँ एक बार देखते हैं कि population data, thank you, population data से क्या क्या क्यों होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्यों है। सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन, ये इसके चलते इससे हमें क्या पता चलता है, इससे हमें ग्रोथ के बारे में पता चलता है। उसके अलावा पॉपुलेशन, कौन से स्टेट में पॉपुलेशन अधिक है, कौन से स्टेट में पॉपुलेशन कम है, और उसके हिसाब से हम प्रोजेक्शन डिसाइड कर सकते हैं। उसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन, प्लानिंग और पॉलिसी मेकिंग के लिए भी आपको डेटा चाहिए, और इसी के बेसिस पे हम ये डिसाइड कर पाएंगे कि जो पिछला प्लान बनाया था उसका रिजल्ट क्या था। उसके अलावा डिमार्केशन की बात कीजिए, अगर हम पार्लियामेंट की बात करें, you know state legislator की बात करें, पार्लियामेंट की कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करें, उन सब का डिमार्केशन भी जरूरी है और उसके लिए भी आपको पॉपुलेशन डेटा चाहिए। अगर वो नहीं होगा तो क्या होगा, स्टेट और पार्लियामेंट्री इलेक्शंस के लिए जो है डिमार्केशन, डिलिमिटेशन नहीं हो पाएगा। प्लस ग्रांट्स, फाइनेंस कमीशन के जो ग्रांट्स हैं वो पॉपुलेशन के बेसिस पे दिए जाते हैं। अगर ये नहीं होगा तो वो ग्रांट्स नहीं मिल पाएगा। और अगर ओल्ड डेटा पे आप कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि बहुत से लोग, लगभग अठारह अठारह करोड़ लोग जो हैं वो पीछे छूट जाएंगे। डिमार्केशन मतलब हर बार जो है <coughs> शिवानी, डिमार्केशन मतलब हर बार हमारे जो पार्लियामेंट्री, संसदीय और विधानसभा के क्षेत्र हैं उनकी बाउंड्री को घटाया बढ़ाया जाता है पॉपुलेशन के बेसिस पे। कहीं पॉपुलेशन बढ़ जाता है, कहीं पॉपुलेशन कम हो जाता है, कहीं माइग्रेशन बहुत हो जाता है। इन सब चीज़ों के लिए हमें डिलिमिटेशन कमीशन बनाया जाता है, लेकिन उसके लिए भी पॉपुलेशन डेटा चाहिए, सेंसस डेटा चाहिए। यह हमने कल कवर किया था। टीम क्लियर है बच्चे लोग? इसमें कोई कोई दिक्कत है कि सेंसस क्यों इंपॉर्टेंट है? ए बच्चे लोग, Divyanshu Pandey, thank you so much. ये क्लियर है सेंसस क्यों होना जरूरी है? फाइनेंस कमीशन का डोमेन से एक वो कर लोगे इंटीग्रेशन। आगे चलो, एक आर्टिकल ये भी है।
Supreme Court must provide a definitive directive on the right of same sex couples. अभी इंडिया में अभी 15 ऐसे सोशल वेलफेयर स्कीम है, सोशल वेलफेयर स्कीम है जिसमें सेम सेक्स वालों को कोई फैसिलिटी नहीं मिलती। सुप्रीम इस, इस आर्टिकल में यह बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट और जितने भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में सेम सेक्स मैरिजेस से रिलेटेड जो भी केसेस हैं उनको अपने अंडर में ले लिया है और सेंट्रल गवर्नमेंट से उनका ओपिनियन पूछा है कि सेम सेक्स मैरिजेस को आप क्या, आपके, आपका क्या ओपिनियन है सेम सेक्स मैरिजेस के बारे में। सेंट्रल गवर्नमेंट का यह कहना है कि हमारे यहाँ सेम सेक्स मैरिजेस का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, ठीक है। हमारे यहाँ स्पेशल मैरिजेस एक्ट है जिसके अंतर्गत अगर मान लीजिए कि आप इंटर रिलीजियस मैरिजेस नहीं कर पा रहे हैं तो आप स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत आप शादी कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि इन सारे केसेस में आपको देखिए यहां पे दिया है क्या, यहां पे 5 फरवरी को पिटीशन है, इन्होंने पिटीशन फाइल किया गया है कि सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज करने की जरूरत है कि नहीं, मतलब लीगलाइज करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने इससे रिलेटेड, अ, यू नो डिटेल्स मांगे हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या कहना है। यह पूछा गया है कि क्या सेम सेक्स मैरिजेस को हम स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 के अंतर्गत लेते आए, जिसके अंतर्गत जो है अगर आप अपने पर्सनल लॉज यानी आप अपने रिलीजन के बेसिस पे अगर शादी नहीं कर सकते तो आप स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत आप शादी कर सकते हैं। दो लैंडमार्क जजमेंट्स आए थे। पहला था के एस पुट्टास्वामी केस 2017 में, जिसमें राइट टू प्राइवेसी के बारे में कहा गया था। एक बात बताइए कि अगर मैं स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत अगर शादी करता हूं या करती हूं तो मैं डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को 60 दिन पहले इंफॉर्मेशन क्यों दूंगा और दूंगी, और उसके बारे में आपके नोटिस बोर्ड पे एक इंफॉर्मेशन चिपकाया जाएगा कि अगर आपको टीम अगर, अ, आपको किसी को कोई ऑब्जेक्शन हो तो इसमें ऑब्जेक्शन उठा सकता है। नहीं, मेरी शादी, मेरा अफेयर, मेरा पर्सनल मैटर है, एक स्टेट का इससे कोई लेना देना नहीं है। ये प्राइवेसी का वॉयलेशन है, ये फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन है, ये right to life and dignity का वॉयलेशन है। उसके अलावा नवतेज जौहर केस में भी बोला गया होमोसेक्सुअलिटी को डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया। अब क्वेश्चन ये उठता है कि क्या स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत homosexuality, I mean same sex marriages को भी अप्रूवल दिया जा सकता है? इसी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि एलजीबीटी कम्युनिटी और सेम सेक्स मैरिजेस का कोई हमारे सोसाइटी में कोई एक्सेप्टेंस नहीं है। We do not accept these marriages. हमारे यहाँ जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि बायोलॉजिकल मैन का बायोलॉजिकल वुमेन के साथ ही शादी हो सकता है, बाकी नहीं हो सकता। नाउ पिटीशन ये भी आर्ग्यू करता है कि सेम सेक्स मैरिजेस को अगर आप वो राइट नहीं देते हैं तो ये आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 का वॉयलेशन है। टीम जरा नोट करो तो टीम, और आर्टिकल 16 universal declaration of human right. तो क्या करेंगे, जरा हम एक गोल्डन ट्रायंगल बना लेते हैं। बच्चे लोग गोल्डन ट्रायंगल बनाओ फंडामेंटल राइट्स का, फंडामेंटल राइट्स का गोल्डन ट्रायंगल बना लो। कैसे बनाओगे? आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21, तीनों क्या हुए? ये गोल्डन ट्रायंगल है फंडामेंटल राइट के। आर्टिकल 14, आर्टिकल 19, आर्टिकल 21 लिख लो, golden triangle of fundamental rights. और बच्चे एक सुलेखा, आर्टिकल 21 तो है ही, आर्टिकल 16 भी लिखो। आर्टिकल 16 क्या है? आर्टिकल 16, आनंद त्रिपाठी थैंक यू बच्चे। आर्टिकल 16 है universal declaration of human right, United Nation का। आर्टिकल 16 universal declaration of human right है। क्या कहता है कि इंडिया इसका सिग्नेटरी है। मैन, ये कहता है आर्टिकल 16, मैन और वुमेन जिन्होंने अपना फुल एज अटेन कर लिया है बिना किसी लिमिटेशन के, चाहे वो रेस के बेसिस पे हो, नेशनैलिटी के बेसिस पे हो, जेंडर के बेसिस पे हो, इनको पूरा हक है अपने मनपसंद के वर और वधू से शादी करने का, आई मीन अपनी जिंदगी गुजारने का, और उसमें किसी भी तरीके का इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए स्टेट के तरफ से। तो क्या हुआ? गोल्डन ट्रायंगल बना लिया fundamental. Good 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 Waqar, good one. Golden triangle 14, 19, 21 और 16 ले लो universal declaration of human rights. 16 ले लो universal declaration of human rights. Universal declaration of human right हो गया, universal declaration of human right. चलो उसके अलावा बाकी सारा पढ़ेंगे। अ, दूसरा आर्टिकल है the difficulties in determining age. यहां पे बहुत से केसेस आ रहे हैं जुवेनिल डिलिंक्वेंसी के। क्या? जुवेनिल डिलिंक्वेंसी के। <coughs> इस केस को अगर देखा जाए तो निर्भया हत्याकांड में जो सबसे छोटा लड़का था, सबसे माइनर लड़का था, उसने सबसे ज्यादा ब्रूटैलिटी की थी। अब जुवेनिल्स की अगर हम बात बोले तो जुवेनिल्स का मतलब यह है कि वो बच्चा जो 18 साल की एज का कम है, जो अभी वयस्क नहीं हुआ है, जिसको अभी अडल्ट नहीं माना जाता है। लेकिन अगर देखा जाए तो पिछले कुछ सालों में जुवेनिल डिलिंक्वेंसी के केसेस बढ़ते चले आ रहे हैं। जुवेनिल डिलिंक्वेंसी का मतलब क्या है? यानी कि ये 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं जो किसी, किसी न किसी मामले में या तो जेल में बंद हैं या किसी न किसी कानून की धारा में इनको संलिप्त पाया गया है, या तो कभी ये मारपीट करते हुए पाए गए हैं। अभी दिल्ली में बहुत से ऐसे केसेस हुए हैं जहां ओल्ड एज जो पर्सन, जो, अ, ओल्ड एज कपल रहते थे, उनके मर्डर की बातें बहुत आई हैं सामने, जिसमें बहुत से जुवेनिल डिलिंक्वेंट्स का इन्वॉल्व होना पाया गया है। इसमें ऐसे लड़के हैं, यंग लड़के हैं जो अपने पॉकेट मनी के लिए, अपने चरस के लिए, अपने अफीम के लिए और अपने वो, अ, वो स्पिरिट भी स्मेल करने की आदत पड़ जाती है, गैम्बलिंग भी करते हैं। इन सब के चलते ये बहुत से अपराधों में लिप्त पाए जा रहे हैं। कठुआ में एक केस हुआ था जिसमें 8 साल की बच्ची के साथ रेप मॉलेस्टेशन किया गया था और उसके बाद से उसको जान से मार दिया गया। इसमें एक जुवेनिल, अम, बच्चा संलिप्त था। सुप्रीम कोर्ट ने जब ये बच्चा, जब ये केस हुआ था उस समय ये लड़का माइनर था। सुप्रीम कोर्ट ने अपने पहले के डिसीजन को चेंज करते हुए इस लड़के को अब अडल्ट के तौर पे, जो कि अब ये 18 साल से ऊपर का हो चुका है, अडल्ट के तौर पे ट्रायल के लिए आदेश दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। सो, कहने का मतलब यह है कि हम बच्चों की एज के बेसिस पे हम बच्चों को ट्राई करें। मान लीजिए कि एक बच्चा 14 साल का है लेकिन उसने बहुत ही बर्बरता से किसी को मार दिया। आपने केजीएफ मूवी में देखा होगा, केजीएफ में एक छोटा सा लड़का होता है जो पुलिस के ऊपर हमला करके आता है, चवन्नी अठन्नी लेके, अ, वो बिनने का काम करता है और केजीएफ के बचपन का रोल दिखाता है कि वो जाता है और वो पुलिस वाले के सर पे बॉटल दे के मार देता है, सर फोड़ देता है। वो एक क्लासिक एग्जाम्पल है जिस तरीके से जुवेनाइल डिलिंक्वेंसी के केसेस हमारे यहाँ बढ़ते चले जा रहे हैं। <coughs> क्वेश्चन ये है कि जघन्य अपराध के मामलों में बच्चों को उनके जुवेनाइल एज के बेसिस पे ट्रायल किया जाए या अपराध के। टीम समझना, बच्चों को अगर मान लीजिए कि मैं 14 इयर्स का लड़का हूं लेकिन मैंने किसी को रेप किया और किसी का मर्डर कर दिया, तो क्या मुझे एक बच्चे की तरह ट्रायल होना चाहिए या फिर अपराध जो मैंने किया है उसके बेसिस पे मुझे अडल्ट के तौर पे ट्रायल किया जाना चाहिए? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। कठुआ रेप केस में सुप्रीम कोर्ट ने जिस बच्चे को पहले माइनर के तौर पे ट्रायल के लिए बोला था, उस बच्चे को अब एडल्ट के तौर पे आदेश दिया है कि इसको वयस्क के तौर पे इसके ऊपर मुकदमा चला जाए। अभी जो स्कूल के हमारे सर्टिफिकेट्स हैं उसमें इस बच्चे को माइनर बताया जा रहा है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास जो भी जो हमारे फोरेंसिक लैब्स हैं उसमें हम एज का डिटर्मिनेशन कैसे करते हैं? हम ऑसिफिकेशन टेस्ट, यानी आपके हड्डियों की सघनता, बोन डेंसिटी के ऊपर जो है हम सर्च करते हैं, टेस्ट करते हो और उससे बोन की डेंसिटी से, कैल्शियम के डेंसिटी से पता चलता है कि आपकी एज कितनी हो रही है। इसके अलावा विजडम टूथ से भी रिलेटेड कुछ टेस्ट किए जाते हैं। खैर इसमें बहुत से टेस्ट हैं, लेकिन गवर्नमेंट का गवर्नमेंट का क्या कहना है इस पूरे आर्टिकल में यही कहा गया है कि जुवेनाइल डिलिंक्वेंट को कैसे डिसाइड किया जाए कि किसी बच्चे को उसके एज के बेसिस पे ट्राई किया जाए, उसको पनिशमेंट दिया जाए या, या केस किया जाए, या उसके अपराध की सीवियरिटी, सीवियरिटी ऑफ क्राइम या अपराध की जघन्यता के आधार पे। यही क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। एक चीज और भी समझना है कि जुवेनाइल डिलिंक्वेंसी बढ़ती क्यों चली जा रही है और हमें इसे कंट्रोल करने के लिए क्या किया जाए। हालाँकि अगर देखा जाए कि कोई भी बच्चा अगर 18 साल से कम का है तो उसको जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के अंतर्गत उसको आधा उसको उस पर केस चलाया जाता है और वो बच्चा करेक्शनल होम में 3 साल के लिए रहता है। 3 साल के बाद उसको छोड़ दिया जाता है। लेकिन जिस तरीके से केसेस बढ़ रही हैं और जिस तरीके से ब्रूटैलिटी बढ़ रही है जुवेनाइल डिलिंक्वेंट्स की, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन हमारे सामने आने वाला है।
<coughs> आगे चलते हैं, a step towards fighting corruption. इस आर्टिकल में क्या कहा गया है? करप्शन के बारे में कहा गया है। करप्शन में यह है, अगर मान लीजिए कि मैं एक ऑफिसर हूं, अगर मैं एक ऑफिसर हूं और मेरे खिलाफ करप्शन के चार्जेस लगे हैं, जैसे अभी अंडमान में एक चीफ सेक्रेटरी के ऊपर कई वुमेन को मॉलेस्ट करने का ब्लेम लगा हुआ है, उनके ऊपर मुकदमा चलाया जा रहा है। पहले क्या होता था कि आपको सबूतों और गवाहों के आधार पे, सबूतों और गवाहों के आधार पे जो है आपके ऊपर मुकदमा चलता था और आपका क्राइम जो है वो उसको, अ, एस्टैब्लिश किया जाता था। लेकिन अभी एक नया जूरिस्प्रूडेंस आया है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर गवाह पलट भी जाए और बाकी सारे साक्ष्य ये बताते हैं कि आपने करप्शन किया है तो आपके ऊपर मुकदमा चलेगा और आपको सजा मिलेगी। टीम, करप्शन के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एक नया पैरामीटर फॉलो किया है। मान लीजिए कि मैं एक करप्ट ऑफिशियल हूं और आपने मेरे खिलाफ ब्लेम किया, कल को मैंने दबाव डाला आपके ऊपर, धमकाया और आपने अपना बयान वापस ले लिया, इसका मतलब क्या कि मैं बरी हो जाऊंगा? सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया है कि अगर गवाह पलट भी जाएगा और बाकी एविडेंस आपके अगेंस्ट में है तो भी आपके ऊपर ट्रायल होगा और आपको करप्शन की सजा दी जाएगी। इसी के बारे में इस आर्टिकल में बोला गया है। करप्शन के बारे में जनरल ऑब्जर्वेशन दिया है आर के राघवन साहब ने, जो सीबीआई के डायरेक्टर रह चुके हैं और उनको आईपीएस ऑफिसर रहे हैं और बहुत ही रिस्पेक्टेड आईपीएस ऑफिसर के तौर पे इनको जाना जाता था, जाना जाता है अभी भी। सो इसको the extent of corruption in public life, it's more about public life. Even if prosecution witnesses turn hostile, a conviction would be in order if all the circumstantial evidence marshaled by the prosecution and produced before the court points unmistakably the guilt of the accused. बाकी सारा इसमें नॉर्मल है कि किस तरीके से करप्शन जो है हमारे देश को खाता चला जा रहा है। अगर देखा जाए तो करप्शन का भी एक ट्रायंगल है जिसको हमें समझने की जरूरत है। करप्शन के ट्रायंगल में अगर देखा जाए तो यहाँ पे पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिटिशियंस हैं, यहाँ पे बिजनेसमैन हैं और फिर आपके ब्यूरोक्रेट्स आते हैं। <coughs> ठीक है, ये आपके एथिक्स, इंटेग्रिटी एंड एप्टीट्यूड का भी एग्जाम्पल है। एथिक्स, इंटेग्रिटी एंड एप्टीट्यूड का भी है। तो पॉलिटिकल, बिजनेसमैन एंड ब्यूरोक्रेट के नेक्सस के बारे में बोला गया है और ये बोला गया है कि अगर आपके खिलाफ चार्जेस हैं, अगर गवाह जो है हट भी जाता है, अपना सबूत वापस ले लेता है, बयान वापस ले लेता है, तो भी आपके अगेंस्ट में मुकदमा चलेगा and you will be held accountable for the corruption, uh, deeds done by you. Team, एक बार जरा इस आर्टिकल को पढ़िएगा, इसमें बाकी जनरलाइजेशन है, आगे जो क्रक्स है उसका वो मैंने बता दिया है। एक और आर्टिकल बता रहा है इसमें, वो आर्टिकल है a mountaineering reeling under human aggression. तो इसमें मैंने जोशी मठ के बारे में सब कुछ बता दिया है और इस आर्टिकल में ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप नया पढ़ेंगे। टीम, जोशी मठ के बारे में हमने पूरा विस्तार से चर्चा कर दिया है। जोशी मठ के बारे में जितना किया है इस आर्टिकल में उससे ज्यादा कुछ भी नहीं दिया हुआ है। आप चाहें तो पढ़ के देख लीजिएगा।
<coughs> ठीक है, लर्निंग मैं करता हूं, आज हमारा सेशन ओवर होने वाला है। एक चीज और देखेंगे, municipal corporation in India are gasping for fund. अगर देखा जाए तो हमारे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन और पंचायत टीम, हमारे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन और पंचायत का सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? रिसोर्सेज। इन सारे म्युनिसिपल और पंचायत के पास रिसोर्सेज की बहुत कमी आ रही है, जिसके चलते ये अपना काम सही तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। अगर seventy third and seventy fourth amendment act की हम बात बोलें तो ये दोनों एक्ट को बनाया क्यों गया था? ताकि हम ग्रास रूट लेवल डेमोक्रेसी को हम प्रमोट कर सकें। लेकिन जब आप किसी इंस्टीट्यूशन को फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं देंगे तो वो इंस्टीट्यूशन फंक्शन कैसे कर पाएगा? अगर देखा जाए तो आने वाले जिस तरीके से अर्बन लोकल बॉडीज के चैलेंजेस बढ़ते जा रहे हैं, कोविड पैंडेमिक की बात ले लीजिए, फ्लड की बात ले लीजिए, रेनफॉल की बात ले लीजिए, अर्थक्वेक की बात ले लीजिए, क्राइम की बात ले लीजिए, तो अर्बन लोकल बॉडीज के ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन इन सब रिस्पॉन्सिबिलिटीज को देखने के बावजूद भी इनके रिसोर्सेज बहुत ही कम होते चले जा रहे हैं, जिसके चलते अर्बन लोकल बॉडीज का फंक्शनिंग जो है वो कॉम्प्रोमाइज होता चला जा रहा है। इस आर्टिकल का क्रक्स यही है। अगर आप चाहें तो इसको लक्ष्मीकांत के चैप्टर से इंटीग्रेट करके पढ़ सकते हैं, लक्ष्मीकांत के चैप्टर से पढ़ लेंगे। और ये UPSC का क्वेश्चन रह चुका है टीम, ये यूपीएससी मेंस का 2021 का क्वेश्चन रह चुका है, अ, panchayat and urban local bodies. आगे चलते हैं टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में। ये मैंने आपको बता दिया है सेंसस को डिले क्यों नहीं करना चाहिए। मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट के बारे में मैंने आपको बताया। कल वाला वन हेल्थ कॉन्सेप्ट याद रखिएगा टीम, कल वाला वन हेल्थ कॉन्सेप्ट। आप मैन ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट क्यों हो रहे हैं? क्योंकि हैबिटेट लॉस हो रहा है, क्योंकि हैबिटेट लॉस हो रहा है। उसके अलावा जो एग्रीकल्चर पैटर्न है वो चेंज होता चला जा रहा है। उसके अलावा अगर देखा जाए तो बहुत से हैं अर्बन एरियाज का जो है वो बढ़ावा, मतलब एक्सपेंशन होता चला जा रहा है, जिसके चलते इन सारे मैन और एनिमल का कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिल रहा है। Conversion is a serious issue, should not be given political colour, यानी कि अनलॉफुल कन्वर्जन के बारे में सुप्रीम कोर्ट अभी डिसीजन लेने वाले हैं। आपके पास right to freedom of religion है, लेकिन अगर आप किसी को, ठीक है, right to freedom of religion है, लेकिन अगर आप किसी को बरगलाते हैं, किसी को धोखा देते हैं, किसी को बहला फुसला के अगर आप उसका धर्म परिवर्तन कराते हैं तो ये अनलॉफुल है। और सुप्रीम कोर्ट इस मामले में अभी अपना रिपोर्ट देने वाला है। अभी सेंट्रल से, सेंट्रल गवर्नमेंट से जवाब मांगा गया है कि, आ, आप क्या, आपका क्या कहना है अनलॉफुल कन्वर्जन के बारे में।
यहाँ CRPF to provide arms training to civilians in Poonch and Rajouri district. यहाँ पे village defence committee team, village defence committee बनाई जा रही है जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू एंड कश्मीर में लगातार कश्मीरी पंडितों को, कश्मीरी हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है, जिसके चलते रजौरी एरिया में सीआरपीएफ ने डिसाइड किया है कि विलेज डिफेंस कमेटी बनाएंगे, जहां वहां पे कॉमन लोगों को, कॉमन मैन को हम ट्रेन करेंगे, कॉमन लोगों को हम ट्रेन करेंगे और उनको हम वेपन्स देंगे ताकि वो आतंकियों से मुकाबला कर सके। पर्पस ये नहीं है कि उनको आर्मी की तरह ट्रेन किया जाए, बट ये माना ये जा रहा है कि इससे थोड़ा सा आतंकवादियों में डर पैदा होगा। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस इनिशिएटिव के चलते कहीं ऐसा ना हो कि ये पर्टिकुलर पॉपुलेशन जो है और ज़्यादा आतंकवादियों के निशाने पे आ जाए। ये पहले भी था विलेज डेवलपमेंट, जो विलेज डिफेंस कमेटी था, ये पहले भी जम्मू कश्मीर में हुआ करता था आतंकवाद के दौर में, लेकिन बाद में इसको डिसबैंड कर दिया गया था। <coughs> लेकिन होम मिनिस्ट्री ने इसके, इसके लिए फिर से अप्रूवल दे दिया है और सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जो है इस पे फिर से ट्रेनिंग करने वाली है विलेज डिफेंस कमेटीज को। राजनाथ सिंह जी कहते हैं make in India initiative defence is not isolationist. इसमें आप पढ़ेंगे, दो तीन न्यूज़पेपर है। डायस्पोरा के बारे में मोदी जी ने अच्छी अच्छी बातें कही हैं। एंड, uh, ऑपोजिशन पार्टीज ने ईवीएम को मानने, मतलब remote voting of electronic machine, remote electronic voting machine को अप्रिशिएट नहीं किया है। उनके दिमाग में अप्रीहेंशन है कि इससे कैसे होगा, इससे, uh, कुछ भला नहीं होने वाला है। बाकी रेलवे में बहुत बड़े लेवल पे जो है लगभग थ्री दशमलव three point one two lakh Indian railways post जो है अभी तक वेकेंट पड़े हुए हैं। तो ये मामला जो है, ठीक है, थैंक यू, ये वाला मामला जो है आपका, जो आप, अ, गवर्नेंस का मैटर है, टीम गवर्नेंस का मैटर है। बाकी जो है हैवी वेट आर्टिकल्स मैंने कवर कर दिया है, आप बाकी बस ये आर्टिकल था। Team I am satisfied today. सुनो ना, बीमार हूं वो छोड़ दो, बट मैं खुश इसलिए हूं ना कि एक एक आर्टिकल को लेके चला हूं मैं। मैं आपको ये भरोसा देना चाहता हूं, मैं आपको ये भरोसा देना चाहता हूं कि आप जो मैंने कराया है ना उसका बस कॉन्सेप्ट तैयार करके देख लो। बता रहा हूं आपसे कि आप, मैंने जो आज पढ़ाया है सिर्फ इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो, पीडीएफ ले लो। अभी हमारा टेलीग्राम चैनल भी बनने वाला है, टीम टेलीग्राम चैनल भी बनने वाला है। टेलीग्राम चैनल में मैं आपसे रूबरू हो पाऊंगा, अभी थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन हम जल्दी ही आपसे कम्युनिकेट करेंगे, जल्दी ही आपसे कम्युनिकेट करेंगे ताकि आप मेरे से डायरेक्टली जुड़ सकें और किसी भी चीज को शेयर करने के लिए इतना प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, दो दिन का मुझे टाइम दो, सैटरडे आने से पहले पहले वो टेलीग्राम लिंक एक बार अप्रूवल मिल जाए, अ, अपने UPSC Wallah टीम से, तो आपके साथ शेयर करूंगा। और दिल से जो मटेरियल आप बार-बार कहते हैं कि सर ये शेयर नहीं हो रहा है, मैं कर दूंगा। Thank you so much, God bless you, love you all, thank you, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।